अपराधियों के लिए काल हैं ये आईपीएस, डर से जिले को छोड़ देते हैं अपराधी। जाने कौन और कहां के ये आईपीएस अधिकारी।
आपने अब तक पुलिसकर्मियों की जिंदगी पर आधारित बहुत सारी फिल्में देखी होंगी, जिसमें कैसे एक पुलिस वाला अपराधियों से लड़ता है, लेकिन अपनी ईमानदार छवि पर कभी दाग नहीं आने देता। ऐसी फिल्में बॉलीवुड इंडस्ट्री में तो मिलती हैं, साथ ही साउथ की कई फिल्मों में भी ऐसी कहानियों को दिखाया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रियल लाइफ की तरह ही रियल लाइफ में भी एक ऐसा ही पुलिस अधिकारी है जिसने कभी अपनी ईमानदार छवि पर आंच नहीं आने दी। हालात ये बन गए कि वो सात साल तक जेल की सलाखों के पीछे रहे, लेकिन जब वो जेल से बाहर निकल कर आए तो अपराधियों के लिए काल बन गए। तो चलिए आज हम आपको उसी पुलिस अधिकारी के बारे में बताने जा रहे हैं। दरअसल राजस्थान पुलिस में एक आईपीएस हैं जिन्हें प्रदेश का हर नागरिक जानता है, इसलिए नहीं कि वो ज्यादातर जिलों में एसपी रहे हों या सामाजिक सरोकार वाले कार्यक्रमों में हिस्सा लेते हों, बल्कि इसीलिए कि उनके काम करने का तरीका सबसे अलग है। सभी आईपीएस की जिम्मेदारी भले ही एक जैसी हो, लेकिन दिनेश एमएन की मेहनत और ईमानदारी ने उन्हें नई पहचान दी है। उदयपुर एसपी रहते हुए सोहराबुद्दीन फर्जी एनकाउंटर मामले में दिनेश एमएन को गिरफ्तार किया गया। दिनेश एमएन सात साल तक जेल में बंद रहे, लेकिन उन्होंने अपना हौसला नहीं टूटने दिया। जेल से छूटने के बाद फिर से पुलिस सेवा में आए और अपने काम की बदौलत नई पहचान बनाई। उन्नीस सौ पचानवे बैच के IPS Dinesh mn karnataka के रहने वाले हैं। राजस्थान में इन्हें असली सिंघम के नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनकी पहली पोस्टिंग के तौर पर दौसा में एएसपी रहे तो बदमाशों की ऐसी धुनाई की कि उन्हें दौसा छोड़कर भागना पड़ा। बाद में जयपुर शहर के गांधीनगर सर्किल के एएसपी रहे। इस सर्किल में राजस्थान विश्वविद्यालय आता है, जहां आए दिन राजनीतिक संरक्षण के चलते गुंडागर्दी होती थी। दिनेश एमएन ने यूनिवर्सिटी के नेताओं का ऐसा इलाज किया कि आज तक लोगों की जुबान पर किस्से चर्चित हैं। लेकिन वर्ष दो हज़ार पाँच में दिनेश एमएन उदयपुर जिले के एसपी बने। उस दौरान राजस्थान पुलिस और गुजरात पुलिस के ज्वाइंट ऑपरेशन में सोहराबुद्दीन को एनकाउंटर करके मार दिया गया था। बाद में इस एनकाउंटर पर सवाल उठे और फर्जी एनकाउंटर को बताते हुए पुलिस अफसरों के खिलाफ मुकदमे दर्ज हुए। IPS Dinesh mn सहित कई अधिकारी गिरफ्तार हुए और जेल गए। Sohrabuddin Encounter की जांच सीबीआई ने की। IPS Dinesh mn सात साल तक जेल में बंद रहे। वर्ष दो हज़ार चौदह में वो जमानत पर छूटे और वर्ष दो हज़ार सत्रह में सर्विस के लिए बहाल हुए।
इतने लंबे समय जेल में रहने के बावजूद भी उनका हौसला बिल्कुल कम नहीं हुआ। एक बार फिर से पुलिस सेवा में आते ही उन्होंने ज्यादा उत्साह से काम शुरू कर दिया। सोहराबुद्दीन केस में सीबीआई से IPS Dinesh mn सहित सभी को बरी कर दिया। जेल से छूटने के बाद फिर से पुलिस सेवा में आए तो उन्हें प्रमोशन मिला और वो आईजी बन गए। एंटी करप्शन ब्यूरो में दिनेश एमएन के आते ही रिश्वतखोरों की नींद हराम हो गई। एंटी करप्शन ब्यूरो में दिनेश एमएन आईजी रहने के दौरान पहली बार किसी आईएएस अफसर को ढाई करोड़ रुपए की घूस लेते गिरफ्तार किया। दिनेश एमएन के नेतृत्व में वरिष्ठ आईएएस और खान विभाग के तत्कालीन अतिरिक्त मुख्य सचिव अशोक सिंघवी को दो करोड़ पचास लाख रुपए की रिश्वत के साथ गिरफ्तार किया गया था। गैंगस्टर आनंदपाल सिंह राजस्थान पुलिस के लिए बड़ा सिरदर्द बना हुआ था। आनंदपाल सिंह पुलिस पर हमला करके फरार हो गया था। पुलिस ने उस पर एक लाख रुपए का इनाम घोषित किया, लेकिन उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली। वर्ष 2017 में एक टास्क दिनेश एमएन को दिया गया। जब वो एसओजी आईजी बने, दिनेश एमएन ने एक स्पेशल टीम बनाई और हर हाल में आनंदपाल सिंह पकड़ने का निश्चय किया। जून 2017 में एसओजी की टीम ने गैंगस्टर आनंदपाल सिंह को घेर लिया। उसे पुलिस के हवाले करने की बात कही, लेकिन आनंदपाल सिंह ने फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस की जवाबी फायरिंग में आनंदपाल सिंह ढेर हो गया। वर्ष 2019 से दिनेश एमएन फिर से एंटी करप्शन ब्यूरो में आ गए। फिलहाल वो एसीबी के एडीजी हैं। दिनेश एमएन के नेतृत्व में एसीबी ने प्रदेश के कई आईएएस और आईपीएस अफसरों को रिश्वत लेते गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।